जब मतदाताओं के बीच में जा रहे हैं, जब जनता के बीच में जा रहे हैं, कौन से मुद्दे हैं जो प्रमुखता से कह रहे हैं?
देखिए, सबसे बड़ी बात गोंडा में, मैं गोंडा संसदीय क्षेत्र का प्रभारी भी हूं, तो मुझे जो सबसे ज्यादा बात सुनने को मिल रही है, यहाँ की जनता कह रही कि हमें अपने पुराने दिन लौटा दो, हमें अच्छे दिन नहीं चाहिए। और वो अच्छे दिन बिल्कुल नहीं चाहिए जिन अच्छे दिन में उनका बच्चा इंजीनियरिंग करके पता चल रहा है रिक्शा चला रहा है, पीएचडी करके चपरासी की नौकरी ढूंढ रहा है। और इस तरह ओवरऑल देखा जाएगा तो बेरोजगारी का आंकड़ा आजादी के बाद शिखर पे पहुंच गया। तो ऐसी चीजें जनता को तकलीफ दे रही हैं। तो जनता लगातार कह रही है कि बदलाव होना चाहिए। और एक कहते नहीं, एक अपना नेचुरल होता है बॉडी का, चौदह जिताया, सत्रह जिताया, उन्नीस जिताया, बाईस जिताया, जनता को कुछ नहीं मिला। और जो चौदह में कहा था वही चौबीस में भी कह रहे हैं। हमने क्या दिया? हमने शौचालय दिया। हमने क्या दिया? हमने वो कोरोना के बाद राशन दिया। हमने क्या दिया? हमने मकान दिए। ये सारी चीजें कंटिन्यूटी किसी भी सरकार का एक पार्ट होती है। कहीं रेशियो कम होता है, कहीं रेशियो ज्यादा होता है। मोदी जी ने छह हजार रुपए जो समाजवादी पार्टी महिलाओं को पेंशन के रूप में पांच सौ रुपए महीने देती थी, वही बजट उठा के थोड़ी सी बढ़ोतरी करके किसानों को सम्मान निधि के रूप में दे दी। तो डबल इंजन की सरकार का फायदा क्या मिला उत्तर प्रदेश को? कोई फायदा नहीं हुआ, कोई नई स्कीम नहीं। वृद्धा पेंशन योजना कांग्रेस के टाइम से चली आ रही है, तमाम सारी और जो पेंशन योजनाएं हैं गरीबों के लिए इस तरह की, वो भी चलती आ रही हैं, उसमें कुछ भी नया नहीं है। तो जनता को कह रहे हैं कि हम तो चार बार वोट दिए और हमको चार चीज भी ढंग की ना मिली। एजुकेशन महंगा हो गया, सबसे बड़ी बात है, एजुकेशन बच्चों की महंगी कर दी गई। नई शिक्षा नीति आने के बाद भी किसी भी तरीके का कोई भी राहत नहीं है। और एक सबसे बड़ी बात कह रहा हूं आपसे कि जिस तरीके से जो प्राथमिक शिक्षा है गरीबों के लिए, उस शिक्षा में स्कूलों का बंद होना, एडमिशन कम होना और ग्यारह सौ रुपए में सरकार ने उत्तर प्रदेश की जिस तरीके से पूरा सिस्टम दे दिया, कॉपी किताब कलम जूता मोजा बस्ता सब खरीदो, वो भी बड़ा कष्टदायक है। तो ये जो शिक्षा का विरोधी, जो रोजगार का विरोधी, जो आम जनमानस की योजनाओं का विरोधी और उस सब पे जो रबड़ी की तरह चढ़ा है महंगाई, वो इंसान और गोंडा की जनता को हजम नहीं हो रहा।
क्या जोड़ना क्या घटाना इसमें बाकी है?
अभी हमारे भाई कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी ने पुराना सब कुछ लागू किया। जरा इनसे पूछ लीजिए, महिलाएं जो हमारी गरीब महिलाएं गांव में मर रही थी, चूल्हा फूक के खाना बनाती थी, क्या इन, इन्होंने लागू किया था उज्ज्वला योजना?
अंधेरे में बैठ के बच्चे गांव में पढ़ते थे, आज बिजली देख लीजिए, गांव में चौबीस अट्ठारह घंटे मिलती है और शहर में चौबीस घंटे मिलती है। ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। ये कहते हैं कि सारी योजनाएं हमने लागू की है, तो योजनाएं लागू सब लोग करते हैं, लेकिन जो नई नई सरकारें आती हैं वो अपने हिसाब से अपनी योजनाएं लागू करते हैं। ये कहते हैं कि हमने गोंडा में कुछ नहीं देखा, गोंडा में जो पढ़े लिखे हैं वो सब घूम रहे हैं। अभी अभी रिजल्ट निकला है, तीन तीन दिन पहले की बात है, तीन तीन आई तीन तीन आईएएस आईएएस तीन तीन हुए हैं गोंडा के, और कह रहे हैं कि घूम रहे हैं। कैसे घूम रहे हैं, कैसे मान ले घूम रहे हैं? पेपर उठा के पढ़िए, पेपर उठा के देखिए। इससे पहले इससे पहले की मैं बात करता हूँ, इससे पहले कम से कम आठ बच्चे ऐसे गोंडा के हैं। एक हमारे चौरसिया पान वाले, उनकी बेटी एसडीएम हुई है। एक मेरा दोस्त है, उनका बेटा कस्टम ऑफिसर हुआ है। कैसे मान लें? इनको रिकॉर्ड अपने पास रखना चाहिए, इनको देखना चाहिए, इनको रिकॉर्ड रखना चाहिए अपने पास कि कितने लोग यहाँ पे गोंडा में नौकरी पा चुके हैं। टैलेंटेड है, नौकरी पाते, जो टैलेंट जिनके पास टैलेंट है उनको नौकरी मिलता है, जो कमजोर पड़ गए, नहीं पढ़ पाए, वो ऐसे लोग होंगे कि जो रिक्शा चलाते होंगे।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि तर्क जो इधर से आए हैं उसमें अपने स्तर का हल्कापन है, और चूंकि आपने कहा जवाब, और उसके बाद आप पर और आप पर आता हूं साहब।
मैं बधाई दूंगा मोदी जी को। अभी तक मैंने सुना था कि लेटरल एंट्री के तहत मोदी जी सबसे ज्यादा, अब तक की भारतीय जब तक आजादी हुई अब तक सबसे ज्यादा लेटरल एंट्री में आईएएस नियुक्त किए हैं तो मोदी जी ने किए। मायावती ने एक अपने हेलीकॉप्टर के कैप्टन को बना दिया था, आपको याद होगा, तो बड़ा बवाल हुआ था। मोदी जी ने कुल बना दिए हैं, व्यापारी को, विशेषज्ञ को, अर्थशास्त्री को, वैज्ञानिक को, सबको आईएएस बना दिया। अब हमारे गोंडा के बीजेपी के साथी कह रहे हैं कि जो गोंडा के आईएएस बच्चे बन रहे हैं वो बीजेपी की देन है। तो अब ये देश अगर सांस लेता है तो वो बीजेपी की देन है, अगर खाना पाता है तो बीजेपी की देन है, अगर वो चल रहा है तो हम कांग्रेस के पोलियो के टीके का जिक्र नहीं करेंगे। अब मैं कहूंगा मोदी के टीके से ही वो चल रहा है दो कदम, नहीं चल भी ना पाएगा भारत। इतना डराओगे, अगर इतना डराओगे तो फिर तो जिंदा ही रहना मुश्किल हो जाएगा। और दूसरी बड़ी बात, मैं आपका अभिवादन स्वीकार करता हूं कि आपने महिलाओं को गैस दी, लेकिन उनकी रिफिलिंग कितनी हो रही वो परसेंटेज कौन बताएगा? लड़का गया पढ़ने बीएचयू, परसेंटेज पासिंग का जिक्र कौन करेगा? दस परसेंट नंबर पाया कि पांच परसेंट पाया कि हंड्रेड में पंचानबे परसेंट पाया? तो ये भी तो हमारे भाई साहब बता दें कि कितना सिलेंडर रिफिल हो रहा है। महंगाई इतनी है कि ग्यारह सौ से उसको नौ सौ करना पड़ा, तब भी भी वो गरीब महिलाओं का सिलेंडर नहीं रिफिल हो रहा है। क्यों? उतने पैसे भी बहुत भारी है। क्यों भारी है, इसका जवाब ले लो। जब पांच किलो राशन योगी सरकार और मोदी सरकार पचासी करोड़ लोगों को दे रही, जिसकी कीमत मात्र पंद्रह रुपए है, कल्पना करिए महीने का, तो राशन पांच किलो पंद्रह रुपए का दे रही फिर और 900 रुपए का गांव में सिलेंडर भराएगा वो कहां से भैया?
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।